और इसमें भारत के खुश होने की बात है कि इसी देश के प्रधानमंत्री को कार्टर के सामने तलाशी देनी पड़ती थी। सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour, ये वहाँ का फ्रांस का सबसे बड़ा सम्मान है, सबसे बड़ा सम्मान, और ये पहली बार किसी भारतीय को मिला है। आज के इस वक्त की दो बड़ी खबरें रही, एक भारत के को सम्मान मिलना फ्रांस से, जबकि फ्रांस से सम्मान बहुत कम मिला अपने लोगों को, और दूसरी जो है बड़ी खबर ये रही कि हमारा जो है वो रॉकेट से लॉन्च हुआ चांद के लिए, तीसरा जो प्रक्षेपण हमारा सफल हुआ। पूरे हिंदुस्तान के अगल-बगल देखिए, बांग्लादेश का सर्वोच्च सम्मान मिला, बांग्लादेश का, श्रीलंका का सर्वोच्च सम्मान मिला, अरब अमीरात का उनको सर्वोच्च सम्मान मिला, सऊदी अरबिया का सर्वोच्च सम्मान मिला, इराक में सर्वोच्च सम्मान मिला, कतर का सर्वोच्च सम्मान मिला, तमाम कंट्रियों का इन्हें अभी वो मिस्र गए थे, मिस्र का कितना बड़ा सम्मान मिला, वहाँ पे वो आया था तो वहाँ के लोगों ने क्या कहा है, ऊपर अल्लाह है नीचे मोदी है।
नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का HDV News पर। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री narendra modi ने एक नया इतिहास रच दिया है और यह इतिहास उन्होंने अपने फ्रांस के दौरे के दौरान किया है। चूंकि प्रधानमंत्री narendra modi दो दिन के फ्रांस दौरे पर है, इस दौरान प्रधानमंत्री narendra modi को फ्रांस में सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है उससे सम्मानित किया गया है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, प्रधानमंत्री narendra modi को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है और प्रधानमंत्री narendra modi पहले ऐसे भारतीय प्रधानमंत्री हैं जिन्हें इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। और इसी के साथ प्रधानमंत्री narendra modi किसी भी जो आप कह सकते हैं बाकी भारत के प्रधानमंत्री में सबसे पहले नंबर पर है जिन्हें इतने सारे सम्मान से, ऑनर से जो है सम्मानित किया गया है। तो ऐसे में इस पूरे मामले पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय पत्रकार जी। सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो सर, प्रधानमंत्री narendra modi ने इतिहास रचा है, उन्हें फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है, क्या कहेंगे आप?
देखिए, ये मतलब ऐसा नहीं कि PM modi का नाम है, ये वास्तव में 140 करोड़ भारतीय जनता के लिए एक बहुत बड़ा वो है। और इसमें भारत के खुश होने की बात है कि इसी देश के प्रधानमंत्री को कार्टर के सामने तलाशी देनी पड़ती थी, तलाशी देनी पड़ती थी, और यूरेनियम के लिए गई थी इंदिरा गांधी, और काफ़ी देर बाद बैठने को मिला था जब लॉन्च में, लॉन में बैठे थे। तो इस देश की हालत रही है जहाँ पर और ऐसे प्रधानमंत्री को इतना सम्मान मिलना अपने आप में एक ताज्जुब की बात है। नेहरू जी भी मैडम माउंटबेटन के साथ जब ब्रिटेन में घूमते थे तो बड़े साधारण उस पर घूमते थे, कोई उनका स्वागत नहीं होता था, अकेले ही पता चला घूमते चले जा रहे हैं। मैं ऐसा कभी नहीं हुआ कि वहाँ के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री ने सम्मान अगर हिंदुस्तान में किसी को मिला था तो नेहरू जी की बहन को मिला था पंडित विजय लक्ष्मी, जो संयुक्त राष्ट्र संघ की अध्यक्ष थी। और उस पैरेलल का उनसे अच्छा सम्मान अगर आपको मिला उस पैरेलल का तो मोदी जी का। मोदी जी के बारे में आपको बतला दें कि जो ये मिला है सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour, ये वहाँ का फ्रांस का सबसे बड़ा सम्मान है, सबसे बड़ा सम्मान। और ये पहली बार किसी भारतीय को मिला है। एशिया में भी बहुत एक ही आदमी को मिला है और पूरे वर्ल्ड में बहुत कम लोगों को मिला है। आपसे गिनती के लोग हैं, जितनी उंगलियां हैं उससे भी कम लोगों को मिला है। तो वर्ल्ड का इतना बड़ा सम्मान जिसमें आर्मी भी आकर के इनको जो गार्ड ऑफ ऑनर या वो दिया गया, अपने आप में वो वहाँ की प्रथम नागरिक ने और जिस तरह से वहाँ के राष्ट्राध्यक्ष ने इनको सम्मान किया, जिस तरह से ले करके गए, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। आज के इस वक्त की दो बड़ी खबरें रही। एक, भारत के को सम्मान मिलना फ्रांस से, जबकि फ्रांस से सम्मान बहुत कम मिला अपने लोगों को। और दूसरी जो है बड़ी खबर ये रही कि हमारा जो है वो रॉकेट से लॉन्च हुआ चांद के लिए, तीसरा जो प्रक्षेपण हमारा सफल हुआ। तो दो भारत की बड़ी खबरें हैं। और आपको उससे बड़ी बात बता दें कि वास्तव में यह ये दिल मांगे more with Nobel for peace, इनको narendra modi जी को नोबेल शांति का नोबेल मिलना चाहिए और मिल करके रहेगा, ये देख लीजिएगा, निश्चित तौर पर मिलेगा। कई राष्ट्राध्यक्षों ने कोशिश की थी, अमेरिका के उन्होंने कोशिश की थी, उनको नहीं मिला, मगर भारत के उनको नोबेल मिलेगा, इसमें कोई शक नहीं। मगर आपको अफसोस की बात बता रहे हैं, इंदिरा खानदान से तीन लोगों को भारत रत्न मिला। इंदिरा गांधी ने ज़बरदस्ती भारत रत्न ले लिया, जबकि वो मानेक शाह को मिलना चाहिए था, इंदिरा गांधी कतई भी नहीं। अब ये भारत रत्न मोदी को मिलना चाहिए और चूंकि मोदी उसके योग्य है। अब आपको बता दें कि ये मोदी क्या हैं, इनको यहाँ नहीं मिला है, पूरे हिंदुस्तान के अगल बगल देखिए, बांग्लादेश का सर्वोच्च सम्मान मिला, बांग्लादेश का, श्रीलंका का सर्वोच्च सम्मान मिला, अरब अमीरात का उनको सर्वोच्च सम्मान मिला, सऊदी अरबिया का सर्वोच्च सम्मान मिला, इराक में सर्वोच्च सम्मान मिला, कतर का सर्वोच्च सम्मान मिला, तमाम कंट्रियों का इन्हें अभी वो मिस्र गए थे, मिस्र का कितना बड़ा सम्मान मिला, वहाँ पे वो आया था, तो वहाँ के लोगों ने क्या कहा है, ऊपर अल्लाह है नीचे मोदी है। मतलब ये भारत का एक मान बढ़ रहा है। अमेरिका में जब इनका ये हुआ दो दो, तो कितना ज़बरदस्त था। उधर Rahul gandhi गए थे तो उन्होंने देखे किस लोगों को, एक डिस्प्यूटेड लेडीज़ थी उसको बैठा रहे थे, जो भारत के खिलाफ टुकड़े टुकड़े गैंग की जो फेवर करती थी, उसको Rahul gandhi जी अपने साथ बैठा रहे थे। सैम पित्रोदा जो दुनिया का सबसे बड़ा वैज्ञानिक साइंटिस्ट बसता है, चलिए उनके लिए कोई कमेंट नहीं, मगर ऐसे ऐसे लोग बैठा रहे थे, कोई उनको सम्मान नहीं मिला तो उन्होंने भारत की बुराई की। वहीं पे मोदी दो बार गए, आपने देखे कितना ज़बरदस्त सम्मान हुआ। पीपा का राष्ट्रपति राष्ट्राध्यक्ष उनके पैर छूने के लिए लालायित हो जाता है। और अमेरिका ने और ऑस्ट्रेलिया ने क्या कहा कि मैं आपका ऑटोग्राफ चाहता हूँ, मैं आपसे संबंध रखना चाहता हूँ, मुझे आप मेरे सबसे अच्छे दोस्त हैं, मेरे गुरु हैं, आप समझ लीजिए ये पोजीशन। और तमाम देशों का, अभी पपुआ का, दुनिया के तमाम देशों ने अभी तक हिंदुस्तान में जितना सम्मान, वर्ल्ड में जितना सम्मान इनको मिला है, संयुक्त राष्ट्र संघ के अध्यक्ष और उनको भी इतना नहीं मिला। दूसरी, भारत में गुटनिरपेक्ष उसकी इंदिरा गांधी कभी सदारत करती थी, उसके में सबसे मेन होती, उनके भी उनको नहीं मिला, इंदिरा गांधी उसकी मेन थी। मार्शल टीटो, मार्शल टीटो, नासिर और नेहरू, इन चार लोगों का गुट था। इन लोगों को भी कभी इतना सम्मान पूरे दुनिया में नहीं मिला जितना मोदी को इन देशों में मिला है, जो अपने आप में ना ही मंडेला जी को मिला है, ना ही निक्सन को मिला है, ना ही ब्रेजनेव को मिला है, ना ही आप समझ लीजिए लूथर को मिला, किसी को इतना सम्मान नहीं मिला जो इनको सम्मान मिला है narendra modi को। ये भारत का सम्मान है, ये किसी व्यक्ति पे ना जाइए narendra modi, इसका मतलब भारत का। आज जो जिन देशों के हम गुलाम थे वो हमसे पीछे हो गए, रसिया से हम आगे हो गए। इस समय संक्रमण काल है और मोदी जैसे ने पाँच ट्रिलियन डॉलर तक हमारी इकोनॉमी पहुंच रही। पूरे दुनिया में, पूरे दुनिया में भुखमरी, सिलिकॉन वैली में तमाम रोजगार छिन गए, तमाम बैंक बंद, भारत का एक भी बैंक बंद नहीं हुआ। और भारत में अडानी ग्रुप पे जिस पे आरोप लगा, एक भी कर्मचारी नहीं निकाला गया, उसने अपना फाइन जमा किया। आज भी इकोनॉमी वो है, हमारे यहाँ कुछ भी हो तब भी हम फाइव ट्रिलियन डॉलर की हर एक की इकोनॉमी डाउन हो गई। आज रशिया से हम ज़्यादा अच्छे, आज हम तेल निर्यात कर रहे हैं। तो भारत की ऐसी बात नहीं है, ये जीत मोदी की व्यक्तिगत न समझे पूरे। आज नड्डा ने भी इस, इसके लिए बहुत कुछ कहा है। अध्यक्ष नड्डा ने भी अपने उसमें पोस्ट में डाला कि आज भारत के लिए सम्मान की वजह है, गौरव की वजह कि ये इतना बड़ा सम्मान मिला। अब ये सोचना चाहिए देश के लोगों ने कि देश के लोगों को कुछ भी हो, इन विपक्ष के नेताओं को, खास तौर से kejriwal को, लालू के अनपढ़ लड़के को और kejriwal को, इन तमाम लोगों को कम से कम ये बधाई देनी चाहिए कि भारत के वैज्ञानिकों की वजह से आज लॉन्च में हुए हुआ है। Rahul gandhi ने इसका बयान नहीं दिया, तेजू ने, तेजस्वी ने इसका बयान नहीं दिया, लालू ने उसका बयान नहीं दिया। हाँ, उसको स्पेलिंग टफ है तो हो सकता तेजस्वी ना पढ़ पाए या लट रहे हों। नीतीश ने इसका बयान नहीं दिया। ये भारत के लिए गर्व की बात है कि कम से कम मोदी को ना करके उन वैज्ञानिकों को दे। आज मोदी की महानता यहाँ से झलकती है। जब इसके पहले जब वो असफल हुआ था तो मोदी ने गले से लगा लिया था उस साइंटिस्ट जो रोने लगे थे। और आज भी मोदी ने कहा कि गुड लक, उन्होंने कहा गुड लक, ये भारत के लिए गुड लक। गुड लक कोई अपने व्यक्तिगत लिए उन साइंटिस्टों की बड़ाई की। आज वास्तव में ये खबरें दो हिंदुस्तान की सबसे बड़ी दुनिया इंटरनेशनल पूरा वर्ल्ड देख रहा है। तो बहुत अच्छा हुआ कि मोदी नहीं भारत का सम्मान हो रहा और निश्चित तौर पे भारत का इस दुनिया में हम लोग कहते थे, भारत में कहा जाता था कि दुनिया का नेतृत्व करेगा और वास्तव में दुनिया का नेतृत्व कर रहा है। सिर्फ चार पांच देश हमारे खिलाफ हैं। एक जो देश था जब उसके भूकंप आया मिस्र ने, उसने भी कहा कि मुझसे गलती हुई। तो जय हिंद, जय भारत।
तो जैसा कि आपने सुना कि अजय पत्रकार जी भी कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इतिहास तो रच ही रहे हैं, साथ ही साथ इंटरनेशनल लेवल पर विश्व गुरु बनने की कवायद भी अब शुरू हो चुकी है। तो ऐसे में आपने चर्चा पूरी सुनी है और इस पर आपकी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।